अभय जी, मुझे मालूम है आप, आप मेरे बिना कहे आप बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट बता सकते हैं, इसके अलावा किसने क्या कहा या प्रधानमंत्री कहाँ कहाँ पे गए। मैं वो, मैं इस सब मानते हुए ये आपसे कहना चाह रहा हूँ, ये सब ऐसे कमेंट्स करके नुकसान तो कांग्रेस पार्टी का ही होता है ना। भाई आप अयोध्या नहीं गए, प्रधानमंत्री ने, ने दस दिन का अनुष्ठान किया, उस पर आप लोगों ने बोला, इस सब का नुकसान चुनाव में आप लोगों को होता है।
सौरभ जी, विनम्रता से मैं कहना चाहता हूँ, मेरे अनुज हैं और बहुत विद्वान प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के शहजाद भाई। ये जिस योग की बात कर रहे हैं जिसमें rahul gandhi जी बैठे हुए थे, ये आदि गुरु भगवान शंकर का योग है, वज्रासन कहते हैं। मैं नहीं जानता कि वो हिंदू धर्म संस्कृति के बारे में कितना जानते हैं, लेकिन मेरे शंकराचार्यों ने अभी मुझे बताया। प्रधानमंत्री जी से उम्मीद, क्यों हम बार बार ये बात कह रहे हैं? ये बात शंकराचार्यों ने कही, चारों पीठ के शंकराचार्यों ने एक मत होकर कही कि जो इस मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा आप कर रहे हैं वो अधूरा है।
जी।
हमारे शिखर दर्शन में भगवान के दर्शन माने जाते हैं, वो शिखर ही नहीं बना, उनको उसको कैसे मूर्त रूप दिया जा सकता है, ये बात उन्होंने कही। लेकिन मैं इस बात में नहीं पढ़ना चाहता। दो प्रमुख बातें निकल कर आई। अब जब हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था गर्त में जा रही है तब प्रधानमंत्री जी गोते लगा रहे हैं।
लेकिन फिर वही बात, अब फिर वही बात, अब ये गोते लगाने से क्या प्रॉब्लम है आपको?
जब बेरोजगारी चरम पर है, भविष्य युवाओं का गर्त में जा रहा है, तब प्रधानमंत्री जी गोते लगा रहे हैं।
मैं कह रहा हूं अभय दुबे जी, वो गोता लगाना था, वो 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 एक धार्मिक यात्रा पर निकले, अब वो समंदर के नीचे हैं कृष्ण भगवान कृष्ण की नगरी, अब आप कह रहे हो वो गोता लगा रहे थे, तो यही तो कह रहा हूं, ये सब बातें करके क्या फायदा होने वाला है आपको?
देखिए सौरभ जी, सुनिए विनम्रता से मेरी बात। आज इन्होंने कहा, मैं यही कह रहा हूं कि ऐश्वर्य का, देखिए भक्ति के दो तर, तरीके बताए गए हमारे सनातन धर्म में। एक तो आडंबर है जिसको आप मैं रोज टेलीविजन पर दिखाकर अपेक्षा करूं कि मेरी सत्ता को पोषित कर दिया जाए, और एक वो है जो सच में दायित्व मिला है।
ये आडंबर,
असली में किस भक्ति का दायित्व प्रधानमंत्री जी को मिला है? गीता में कहा है ना, इसलिए कर्मण्यवादी का रस्ते मां फलेषु कदाचना।
अच्छा ठीक है,
आपको कर्म क्या करना है प्रधानमंत्री जी? इन्होंने कहा कि यहां यहां गए, सुनिए ना, कहा गए प्रधानमंत्री जी मणिपुर? नहीं गए। गए किसानों के पास लखीमपुर, जब रोंद कर मार डाला इनके मंत्री के पुत्र पर आरोप है, वहां गए प्रधानमंत्री जी? नहीं गए। वहां गए प्रधानमंत्री जी जहां बेटियों को तड़पाया जा रहा था दिल्ली के दरवाजे पर, वहां गए जहां किसानों के राह में कील और कांटे बिछा दिए, लेकिन कहां कहां गए प्रधानमंत्री जी?
ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप, मैं समझ गया बाबा जी, आपकी सारी बात आ गई। आपने कही दिया ना, मैंने ढोंग शब्द इस्तेमाल किया था, आपने आडंबर कह दिया।
दस सेकंड दस सेकंड दस सेकंड
मतलब प्रधानमंत्री आडंबर कर रहे हैं, जो जो काम करना है वो नहीं करते, गोते लगा रहे हैं। आ, आ, मैं चाहूंगा जवाब दें संगीत रागी जी।
दस सेकंड के, केवल दस सेकंड सौरभ जी कृपया कृपया दस
शहजाद जी प्लीज, मतलब मुझे ब्रेक
देखिए आ,
सेकंड दे दीजिए केवल दस सेकंड केवल I request you
से पहले सबका कमेंट ले लेने देना, मैं आ जाऊंगा, please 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 please, ज्यादा हो जाएगा, देखिए चार लोग इंतजार कर रहे हैं।
I request you please I request you आगे बात वो महत्व दस सेकंड, केवल दस सेकंड प्लीज, I request you, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं
मैं संगीत जी से परमिशन लेकर के उनके 10 सेकंड आपको दे रहा हूं बस, लेकिन 10 ही सेकंड।
दस सेकंड, मैं दस सेकंड प्लीज। हाँ, क्योंकि मेरे भ्राताश्री ने अभी वज्रासन का जिक्र किया, मैंने पहले से निकाल के रखा था, यह है वज्रासन, इसमें हाथ ऊपर नहीं होते, और ये जो आसन है नमाज आसन, सेकुलर आसन, rahul gandhi का हाथ ऊपर करके, वज्रासन में हाथ की मूवमेंट नहीं होती, इतना मेरे भाई अभय भी जानते हैं। और दूसरी बात, ये क्योंकि बात कर रहे थे पेपर लीक कहां गए कहां नहीं गए, संदेश खाली प्रियंका जी गई क्या?
अरे।
और पेपर लीक 48 पेपर लीक हुए थे समाजवादी के शासन में।
ठीक है।